नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana. मैं हूं बेनजीर हाशमी। बुलेटिन में बात करेंगे पहले खास और बड़ी सुर्खियों की, फिर बात करेंगे haryana की ताज़ा खबरों की। मोहन भागवत ने नागपुर आरएसएस मुख्यालय में की शस्त्र पूजा। पूजा के दौरान कहा, बांग्लादेशी हिंदुओं को पूरी दुनिया की मदद चाहिए। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भाजपा को आतंकवादियों की पार्टी बताया। खड़गे ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उस बयान का दिया जवाब जिसमें पीएम ने कांग्रेस को अर्बन नक्सल पार्टी कहा था। रामलीला में बानर बने दो कैदी हरिद्वार जेल से हुए फरार। सीता माता की खोज के बहाने निकले थे, 22 फीट ऊंची दीवार फांदकर भागे। haryana में अब सीएम पद का शपथ ग्रहण होगा 17 अक्टूबर को। तीसरी बार तारीख बदली। समारोह में pmmodi भी होंगे शामिल। साथ ही नायब कैबिनेट में 10 मंत्री शपथ ले सकते हैं। गुजरात के मेहसाणा में बड़ा हादसा, मिट्टी धंसने से निर्माण स्थल पर 5 मजदूरों की हुई मौत। पंजाब के फिरोजपुर में सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ ने एक पाकिस्तानी ड्रोन को मार गिराया जो करीब 500 ग्राम हीरोइन लेकर आ रहा था। यह एक दिन में हुई दूसरी घटना। बात करें सोने चांदी के भाव की तो इस हफ्ते सोने चांदी में रही गिरावट। सोना 341 रुपए गिरकर 75,623 रुपए पर आया, तो वहीं चांदी 89,963 रुपए प्रति किलो बिक रही। ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियां। बात करते हैं haryana की बड़ी और खास खबरों की। haryana विधानसभा चुनाव में भाजपा ने लगातार तीसरी बार प्रचंड जीत हासिल की है। दरअसल तमाम अनुमानों को झुटलाते हुए पार्टी ने 48 सीटें प्राप्त की हैं। वहीं 3 निर्दलियों ने भी पार्टी को समर्थन दे दिया है। आपको बता दें कि नायब सैनी का सीएम बनना तो तय है, वहीं haryana की नई सरकार का शपथ ग्रहण समारोह 17 अक्टूबर को होगा। बताते चले कि पहले इसकी तारीख 15 अक्टूबर तय की गई थी, जो समारोह पंचकुला के दशहरा ग्राउंड में 17 अक्टूबर को 10 बजे कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत भाजपा के वरिष्ठ नेता और अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री भी उपस्थित रहेंगे। प्रदेश के मुख्य सचिव ने समारोह की तैयारियों के लिए 10 सदस्यीय कमेटी गठित कर दी है, जिसमें 10 से 11 मंत्री भी शपथ ले सकते हैं। भाजपा के कार्यकर्ताओं की प्रशंसा करते हुए haryana के प्रदेश अध्यक्ष मोहन लाल बडोली ने कहा कि हमारे लाखों कार्यकर्ताओं ने दिन रात चुनाव में कड़ी मेहनत की है। उसका परिणाम है कि मुख्यमंत्री नायब सैनी के नेतृत्व में भाजपा को स्पष्ट बहुमत मिला और हम तीसरी बार सरकार बनाने जा रहे हैं। मोहनलाल बडोली ने कहा कि ईवीएम पर सवाल उठाने वाले कांग्रेसी नेताओं को जनता जानती है, हार को स्वीकार नहीं करना इनकी पुरानी आदत है और वह आपस में सिर फोड़ते हैं। साथ ही कहा कि निर्दलीय समेत 51 नवनिर्वाचित विधायकों की शुभ संख्या के साथ भाजपा प्रदेश में सरकार बना रही है। बताते चले कि पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने कहा कि कांग्रेस सुधरना ही नहीं चाहती, यही कारण है कि पार्टी लगातार रसातल में जा रही है। प्रदेश की जनता ने अपना पूरा आशीर्वाद देकर भाजपा को स्पष्ट बहुमत दिया है। भाजपा के 48 विधायक जीत कर आए हैं तो उन्हें 3 निर्दलीय विधायकों ने अपना समर्थन दिया है। साथ में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि कांग्रेस में गुटबाजी है, कांग्रेस के लोग समीक्षा करते रहेंगे और सुधार उनमें होने वाला नहीं है। haryana के कैथल में एक दर्दनाक सड़क हादसा हो गया। दरअसल इस दर्दनाक हादसे में एक ही परिवार के 8 लोगों की जान चली गई। दशहरे की पूजा में शामिल होने रविदास डेरा जा रहे एक परिवार की गाड़ी नहर में गिरने से यह हादसा हुआ है। कैथल करनाल रोड के मोड़ पर गांव मुंडड़ी के पास सिरसा ब्रांच नहर में एक ऑल्टो कार जा गिरी। इसमें ड्राइवर सहित 9 लोग सवार थे। इनमें 8 की मौत मौके पर ही हो गई, जिनमें 3 महिलाएं 5 बच्चे शामिल थे। सभी मृतक गांव डीग के रहने वाले थे और कैथल आ रहे थे। घटना के समय गांव के मौजूदा लोगों ने कार को नहर से बाहर निकालने के लिए कार्य शुरू कर दिया था, लेकिन तब तक 8 की मौत हो चुकी थी। सभी मृतक एक ही परिवार के हैं जो रविदास डेरा में दशहरे की पूजा करने जा रहे थे। haryana विधानसभा चुनाव में हार के बाद कई नेताओं का गुस्सा सार्वजनिक तौर पर सामने आ रहा है। दरअसल haryana के रोहतक जिले की महम विधानसभा सीट से चुनाव हारने के बाद बलराज कुंडू ने लड़कियों के लिए चलाई जा रही मुफ्त बस सेवा को बंद कर दिया है। बता दें कि पिछले विधानसभा चुनाव में बलराज कुंडू महम विधानसभा सीट से निर्दलीय चुनाव लड़े थे। इस चुनाव में महम से कांग्रेस के बलराम दांगी ने चुनाव जीता है। साथ में ये भी बताते चले कि बलराज कुंडू haryana जनसेवक पार्टी के अध्यक्ष हैं। दरअसल बलराज कुंडू haryana के 4 जिलों में महिलाओं के लिए 18 बसें चलवाते थे। बलराज का कहना है कि अब महम के नए विधायक बेटियों के लिए ये सेवा चलाएं। बलराज कुंडू ने हार के बाद समर्थकों की मीटिंग में महिलाओं के लिए चलाई गई फ्री बस सेवा को बंद करने का फैसला लिया है। haryana विधानसभा चुनाव में करारी हार के बाद कांग्रेस नेताओं में घमासान जारी है। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान जहां हार का ठीकरा ईवीएम पर फोड़ रहे हैं, वहीं कई प्रत्याशी गुटबाजी को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। दरअसल इस बीच कांग्रेस आलाकमान की ओर से मिल रहे संकेतों के मुताबिक haryana प्रभारी दीपक बाबरिया और प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान की छुट्टी हो सकती है। साथ ही विधानसभा में गैर जाट विधायक को भी विपक्ष का नेता बनाया जा सकता है। बताते चले कि विधानसभा चुनाव में हार के बाद कांग्रेस मंथन के दौर से गुजर रही है। पार्टी हाईकमान ने प्रदेश प्रभारी दीपक बाबरिया और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा से हार को लेकर जवाब मांगा है।
haryana Punjab Shambhu border seal हुए 8 महीने पूरे हो गए हैं, लेकिन अभी भी स्थिति जस से तस है। दरअसल बता दें कि करीब आधा किलोमीटर का बॉर्डर सील होने से अब तक अरबों रुपए का नुकसान हो चुका है और लोग रोजाना कच्चे रास्ते से आवाजाही कर रहे हैं। वहीं किसान दिल्ली कूच इरादा नहीं बदल रहे और haryana सरकार ट्रैक्टर ट्रॉलियों पर दिल्ली जाने की इजाज़त नहीं दे रही है। आपको ये भी बता दें कि मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा और बातचीत भी हुई, लेकिन रास्ता नहीं खुला। किसान अब भी दिल्ली जाने के लिए अड़े हैं। ट्रैक्टर ट्रॉलियों को आशियाना बनाकर डेरा डाले हुए हैं, जिनकी हर रोज बैठक भी होती है। इसके बाद पंजाब की ओर का इलाका दूर दूर तक खाली नजर आता है। तो ये थी दिन भर की ताज़ा सुर्खियों के साथ haryana की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसे ही खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।